नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं गिरिडीह जिले की खबरों की ओर।
बीजेपी स्थापना दिवस के मौके पर चंदौरी मंडल अध्यक्ष रविंद्र पंडित के नेतृत्व में शोभा यात्रा निकाली गई, जो चंदौरी मंडल कार्यालय से चंदौरी उप डाकघर तक निकाली गई। सभी कार्यकर्ताओं ने अपने अपने घरों में भारतीय जनता पार्टी का झंडा लगाया। इस मौके पर रविंद्र पंडित ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के बयालीसवें स्थापना दिवस के शुभ अवसर पर आज ध्वजारोहण कर शोभा यात्रा निकाली गई और माननीय प्रधानमंत्री जी का संबोधन को कार्यकर्ताओं ने बड़े ही धैर्यपूर्वक सुना। हम लोग भारतीय जनता पार्टी को एकजुटता होने की जरूरत है, तभी आगे बढ़ सकते हैं। आज हम लोगों को श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय और अटल बिहारी वाजपेयी जैसे नेता से प्रेरणा लेने की जरूरत है कि वो अपने देश की सेवा करते करते अपनी प्राण की आहुति दे दी। इस मौके पर चंदौरी सांसद प्रतिनिधि सुनील साव ने कहा कि बीजेपी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और पीएम मोदी को विश्व के शक्तिशाली नेता के रूप में जाना जाता है, जो हर एक मोर्चे पर बढ़ चढ़ कर काम कर रहे हैं। इस मौके पर संजीत राम, किशन यादव, पूर्णचंद्र राम, विनोद वर्णवाल, विकास मंडल, टिंकू मंडल सहित दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद थे।
आज भारतीय जनता पार्टी के बयालीसवें स्थापना दिवस के शुभ अवसर पर अपने केंद्रीय नेतृत्व आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के निर्देशानुसार पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बहुत ही धूमधाम से आज पार्टी का स्थापना दिवस मनाया और इसी के संदर्भ में आज हम लोग अपने अपने घरों में भारतीय जनता पार्टी का झंडा लगाकर एवं मुख्यालय मंडल के चंदौरी में जो चौक पर झंडारोहण किया गया और तत्पश्चात शोभा यात्रा निकाली गई। उसके बाद आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के संबोधन को सभी कार्यकर्ताओं ने बहुत ही धैर्यपूर्वक सुना और आज सुनने के बाद हम लोगों को प्रेरणा मिला कि भारतीय जनता पार्टी एक बहुत ही राष्ट्र के प्रति समर्पित और सेवा करने वाली पार्टी है, जो दूसरे पार्टियों से इनके नीति बहुत ही हटके है। इसलिए हम सभी कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी में काम करने के लिए हृदय से रुचि रखते हैं और हम तमाम भारतवासियों को निवेदन एवं आग्रह करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के स्थापना दिवस के शुभ अवसर पर हम सबों को प्रेरणा लेने की ज़रूरत है कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय और अटल बिहारी वाजपेयी जैसे नेता आज अपने देश के सेवा करते करते अपने प्राणों की आहुति दे दिए हैं और देश का सेवा निष्ठापूर्वक किए हैं। इसी से हम सब कार्यकर्ता उनके बलिदानियों को भूलना नहीं चाहिए और बहुत ही संघर्ष के साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यों को, पार्टी द्वारा संचालित सभी कार्यक्रमों को करना चाहिए, जिससे पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी का परचम हमेशा लहराता रहे और उन उन महापुरुषों को सच्ची श्रद्धांजलि के रूप में एक सच्चा सिपाही हमेशा समझ में आवे कि भारतीय जनता पार्टी हमारे कार्यकर्ता पूरे निष्ठा और सच्चाई के साथ कार्य।